तो पार्ट टू में अभी हम देखेंगे आज जो उनके लास्ट के दो चैप्टर्स हैं मीनिंग और मेडिटेशन के ऊपर। तो उस पर क्या बोला उन्होंने? देखो, जब जहाँ तक बात आती है मीनिंग की तो ये कहते हैं मीनिंग ऑफ़ लाइफ आप तभी समझ पाओगे जब आप थोड़ा सा रियलिटी से कनेक्शन में रहोगे। जैसे कि हरारी बोलते हैं, उन्होंने अपनी पहली बुक में भी बोला था सेपियंस कहते हैं कि जो इंसान है ना, इंसान रियलिटी में जीता नहीं है, इंसान को जीने के लिए फिक्शन चाहिए होता है, कुछ कहानियाँ चाहिए होती हैं। कहानियाँ जैसे कि इमेजिनरी कहानियों के सहारे इंसान जीता है। एग्ज़ाम्पल जैसे ये बोलते हैं, ये कहते हैं कॉरपोरेशन गूगल वो कहते हैं कहानी है, जो हम सब मानते हैं, हमारे ब्रेन में है वो एक कहानी। एज इट इज एग्जिस्ट नहीं करता, जैसे मान लो सन है मून है, पेड़ है, ये चीज़ एग्जिस्ट करती हैं, ठीक है? बट गूगल क्योंकि आप सब मानते हो ब्रेन में कि हाँ ऐसी कोई कॉरपोरेशन है तो ये इमेजिन्ड एक फिक्शन है। सारी कॉरपोरेशन चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो गूगल हो, चाहे वो फेसबुक हो, ठीक है, कोई भी कंपनी है, चाहे ट्विटर हो, वो कहते हैं ये सारी की सारी ना ऑब्जेक्टिव रियलिटीज नहीं है, ये सब हम सबने माना हुआ है कि ऐसा होता है, क्योंकि बिलियंस ऑफ़ लोग मानते हैं तो इसलिए वो उसको पावर मिलती है। तो इन्होंने एग्जांपल दिया है, जैसे मनी मनी भी वो कहते हैं कि कोई मनी कोई ऑब्जेक्टिव रियलिटी नहीं है, पेपर ही तो है मनी, एक कागज़ का टुकड़ा है, ठीक है, लेकिन हम सब मानते हैं कि हाँ इसकी वैल्यू है, तभी इसकी वैल्यू है। लेकिन मान लो कल को कोई दुनिया में सात बिलियन लोग कहने कि हम मनी को यूज़ नहीं करेंगे, तो एकदम से मनी जो पेपर है बेकार हो गया, करेंसी बेकार हो गई। तो क्योंकि आप सबने माना है इसकी वैल्यू, तो इसलिए उसकी वैल्यू है। लेकिन कल को सात बिलियन लोग कहने लग जाए कि भैया सन जैसी कोई चीज़ नहीं है, मून जैसी कोई चीज़ नहीं है, तो कहने से नहीं होगा ना, वो तो चीज़ एग्जिस्ट करती है। तो कहते हैं कि इंसान इस तरह के फिक्शंस को बनाता है ताकि उसकी लाइफ थोड़ी सी ईजी हो जाती है, जीना आसान हो जाता है। तो इन्होंने इन्होंने एग्जाम्पल के लिए जैसे ये बोलते हैं नेशन, नेशन का भी कॉन्सेप्ट ये बोलते हैं कि नेशन भी कोई ऑब्जेक्टिव रियलिटी नहीं है। हम मानते हैं कि ये एरिया अमेरिका है, ये एरिया अफ्रीका है, ये एरिया यूरोप है, ये एरिया इंडिया है, ये एरिया चाइना है। तो वो वो कहते हैं कि ये सब चीज़ें भी क्या हम सबने मान रखी है। तो ऐसे ही बोलते हैं कि बहुत इंसान को जीने के लिए ना बहुत सारे उसने इस तरह के स्टोरीज में वो बिलीव करता है। जैसे कि मैंने एग्जांपल दिया कॉर्पोरेशन, मनी, नेशन, ठीक है, तो ये एज पर द ऑथर ये सब चीज़ें हमने मानी है, ये ऑब्जेक्टिव रियलिटीज नहीं है। तो कहते हैं ये ज़रूरी है क्योंकि वो कहते हैं कि इंसान ना एक कहानियों में बिलीव करने वाला है, कहानियों कहानियाँ इंसान के लिए बहुत ज़रूरी थी, अदरवाइज इंसान यहाँ तक आ नहीं पाता, ठीक है। इसके बारे में जो इनकी पहली बुक है मैं कभी रिव्यू करूंगा, सेपियंस, वहाँ पे इन्होंने ज़्यादा डिटेल में समझाया है उसको। यहाँ थोड़ा सा इन्होंने टच दिया है इसका इसका दो या तीन पेज में कि कैसे इंसान फिक्शंस में और स्टोरीज में बिलीव करता है और क्यों इंसान के लिए फिक्शन और स्टोरीज बहुत ज़रूरी थी, अदरवाइज होमोसेपियंस जो कि हम होमोसेपियंस हम यहाँ तक पहुँच नहीं पाते।
ठीक है, हमारे साथ ह्यूमंस के साथ साथ और भी ह्यूमन लाइक स्पीशीज थी, निएंडरथल्स थे, डेनिसोवास थे, होमो हैबिलिस थे, लेकिन आज के डेट में वो सारे वाइप आउट हो चुके हैं, सिर्फ होमोसेपियंस ही बचे हैं। होमोसेपियंस क्यों बचे हैं? क्योंकि वो कहानियों में, फिक्शन में बिलीव करते थे। तो फिक्शन और कहानियों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, तभी इंसान यहाँ तक पहुंच पाया। और इसीलिए आप देखो हमें चीज़ें कहानी के फॉर्म में ज़्यादा अच्छे समझ में आती हैं, ठीक है, हमें फिक्शन ज़्यादा पसंद है इन कंपेरिजन टू रियलिटी, क्योंकि रियलिटी बोरिंग होती है। तो लेकिन अब जब क्वेश्चन उठता है कि मैं हूं कौन, मेरी लाइफ का मीनिंग क्या है, वहां पे स्टोरीज और कहानियां हेल्प नहीं करेंगी। स्टोरीज और कहानी हेल्प करती हैं सोसाइटी को फॉर्म करने में, नेशंस को चलाने में, इंसान को आगे बढ़ने में, इंसान को सबको मिलियंस ऑफ पीपल को कोलैबोरेट करने में कहानियां और फिक्शन हेल्प करता है। लेकिन जब क्वेश्चन ये उठता है पर्सनल लेवल पे कि मैं कौन हूँ, हु एम आई, मेरी रियलिटी क्या है, मेरी आइडेंटिटी क्या है, यहाँ पे कहानी हेल्प नहीं करेंगी। वो कहते हैं अगर यहाँ पे आपको कोई कहानी सुनने को मिल रही है कि मैं कौन हूँ, तो समझ लो फिर वो एक फिक्शन ही है, वो रियलिटी नहीं है। तो मीनिंग ऑफ लाइफ अगर आपको जानना है तो वो कहते हैं ये इंपॉर्टेंट है आपको अपनी रियलिटी समझना, आपको ये जानना पड़ेगा कि मैं कौन हूँ। और जब वो कहते हैं मैं कौन हूँ ये जानना है, तो आप आंसर वो स्टोरी नहीं होना चाहिए, कोई फिक्शन नहीं होना चाहिए, इट शुड बी रियल, ठीक है। और वो कहते हैं कि हर एक ने अपना मीनिंग दे रखा लाइफ का, ठीक है। भगवान को जो मानते हैं उनका अपना एक मीनिंग है लाइफ का, जो भगवान को नहीं मानते उनका अपना एक मीनिंग है, जो एग्नोस्टिक्स हैं उनका अपना मीनिंग है, साइंटिस्टों का अपना मीनिंग है, सबके अपने सबने अपने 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 मीनिंग दे रखे हैं। लेकिन हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम क्लोजेस्ट आ सकें रियलिटी के, जब हमें जानना है मीनिंग ऑफ लाइफ क्या है। तो ये काफ़ी बहुत डेप्थ है इस चैप्टर में और बहुत ज़्यादा खूबसूरत तरीके से उन्होंने इसको चैप्टर को यहाँ पे डिटेल में लिखा है। तो मैं सब कुछ तो यहाँ नहीं बता सकता, वीडियो पॉसिबल नहीं है, बट मैंने आपको थोड़ा सा एक टच दिया है कि ऑथर क्या कहना चाह रहा है, ठीक है। काफ़ी डीप इंसाइट है इस चैप्टर में, ज़रूर पढ़िएगा मैं बोलूँगा, ठीक है। फाइनली जो चैप्टर है इनका वो है मेडिटेशन के ऊपर। तो उन्होंने मेडिटेशन में बात की है। इन्होंने बोला है कि पहले ये काफ़ी बुक्स पढ़ते थे, देखो इंटेलिजेंट तो ये शुरू से थे, he was a genius guy, Harari, Harari genius है। तो फिर ये ऑक्सफोर्ड गए, ऑक्सफोर्ड में फिर उन्होंने पढ़ाई करी, हिस्ट्री में इन्होंने कर रखा था, आई थिंक बैचलर्स इनकी हिस्ट्री में ही है, हिस्ट्री में इनकी वो है। फिर बाद में इन्होंने मास्टर्स करी है, पीएचडी करी है ऑक्सफोर्ड से जाके। और जब ये ऑक्सफोर्ड गए तो उन्होंने बोला कि मैंने फिलोसफी भी पढ़ना स्टार्ट किया, हिस्ट्री के साथ साथ फिलोसफी पढ़ना स्टार्ट किया, ठीक है। तो फिलोसफी पढ़ते थे क्योंकि ना ये बोलते थे कि मैं बचपन से ना बड़ा रेस्टलेस था और बहुत क्यूरियस था। तो मेरे सामने जो बहुत ही एग्जिस्टेंशियल क्वेश्चंस होते हैं कि लाइफ का मीनिंग क्या है, क्या है, और लाइफ दुनिया में इतनी सफरिंग क्यों है, मरने के बाद क्या होगा, ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन से पढ़ते थे, ठीक है। लेकिन इसको पढ़ने के बावजूद भी इतना इन्होंने थियोरेटिकल नॉलेज गैदर कर ली, एकेडमिक नॉलेज इनके पास आ गई, ऑक्सफोर्ड में जाके इन्होंने अपनी पीएचडी करी, ब्रिलियंट ब्रिलियंट लोगों के साथ बैठे, दोस्ती करी, उनसे उनके साथ उन्होंने बातें भी करी, काफ़ी डीप डिस्कशन भी करा, फिलोसफी की बुक्स भी पढ़ी। बट वो कहते हैं मुझे इसका तब भी मैं ना, मेरे को जो रियल क्वेश्चन थे उनके आंसर नहीं मिल पा रहे थे। वो कहते हैं एकेडमिक नॉलेज ने मुझे हेल्प किया, इससे मुझे ये मालूम पड़ा कि क्या चीज़ें सही है और क्या चीज़ें गलत है, ये मुझे समझ में आ गया। मुझे समझ में आ गया क्या रियलिटी है और क्या रियलिटी है क्या, ये समझ में तो नहीं आया खाली एकेडमिक नॉलेज से, लेकिन एकेडमिक नॉलेज से मुझे ये जरूर समझ में आने लग गया था कि क्या चीज़ें फिक्शन है और क्या, क्या कौन से टूल्स ऐसे हैं जिससे मुझे मालूम पड़ पाए कि कौन सी रिलायबल इन्फॉर्मेशन है और कौन सी फेक इन्फॉर्मेशन है। वो कहते हैं एकेडमिक्स ने, एकेडमिक नॉलेज ने मुझे यहाँ तक हेल्प किया, मुझे scientific bent of mind provide करा, मुझे मालूम पड़ा कि क्या चीज़ फेक हो सकती है और क्या चीज़ रिलायबल हो सकती है। इसमें मैं डिस्टिंग्विश कर पाया because of my academic excellence and because of my academic knowledge. But वो कहते हैं अभी भी मुझे ना अपने, अपने माइंड को नहीं समझ पाया, मैं जो माइंड है मैं उसको नहीं समझ पा रहा था। इसलिए फिर वो कहते हैं कि माइंड को समझने के लिए मैंने मेडिटेशन करना स्टार्ट किया। अब मेडिटेशन से इनका सीधा सीधा मतलब ये है कि मेडिटेशन एक ऐसी टेक्निक है जिससे हम अपने माइंड को समझ सकते हैं, ठीक है। माइंड को कैसे समझना है वो मेडिटेशन के थ्रू होगा। तो इसके लिए फिर ये इनके जो गुरु हैं मेडिटेशन के, गोइनका जी हैं, तो गोइनका जी को ये फॉलो करते थे, ठीक है। अब तो खैर गोइनका की डेथ हो चुकी है। तो इन्होंने जो मेडिटेशन स्टार्ट, स्टार्टिंग में उन्होंने बोला भी है कि इनको डाउट हुआ कि यार पता नहीं क्या है मेडिटेशन भी, कोई ऐसा तो नहीं है कि मेडिटेशन भी ऐसे ही हो मतलब। लेकिन जब ये वहाँ पे गए, विपसना उन्होंने करी, ठीक है। विपसना एक मेडिटेट-, मेडिटेशन की टेक्निक है जो भगवान बुद्ध के टाइम से फॉलो की जाती आ रही है, जिसमें आपको अपनी ब्रेथ पे फोकस करना पड़ता है, ठीक है, प्रेजेंट मोमेंट में आना पड़ता है। <clears throat> अभी तो मैं डिटेल में नहीं बता सकता यहाँ पे इस वीडियो में विपसना मेडिटेशन के बारे में, बट, अ, गोइनका जी के अंडर में इन्होंने लंबे टाइम तक विपसना को किया। आज की डेट में भी ये दो घंटे सुबह और दो घंटे शाम को, ठीक है, इतना मेडिटेशन करते हैं। और उन्होंने बार बार ये भी बोला है कि मैं इतनी अच्छी बुक्स लिख पाया क्योंकि मैं विपसना मेडिटेशन को काफ़ी उन्होंने क्रेडिट भी दिया है, ठीक है, अपनी इस बुक में कि because of विपसना मेडिटेशन में ही मैं इतना फोकस करके लिख पाया। तो अब ये बोलते हैं कि विपसना करने के बाद, मेडिटेशन करने के बाद मैं अपने माइंड को स्टडी कर पाया, जो कि मैं नहीं कर पा रहा था। वो कहते हैं मैंने दस दिन की विपसना कोर्स ज्वाइन किया था। विपसना के दस दिन में मैंने अपने माइंड के बारे में और अपने बारे में उतना जान लिया जितना मैं पूरी ज़िंदगी में नहीं जान पाया। मैं ऑक्सफोर्ड हुआ आया, सब कुछ हुआ आया, इतनी मैं डिग्रियां ले ली मेरे पास, ठीक है, लेकिन फिर भी मैं अपने माइंड को नहीं समझ पाया पूरी ज़िंदगी जितना मैंने सिर्फ दस दिन के विपसना मेडिटेशन में समझ लिया। तो ये मेडिटेशन को बहुत क्रेडिट देते हैं और ये कहते हैं मेडिटेशन वो टेक्निक है जिससे आप अपने माइंड को समझ पाते हो, ठीक है। फिर इन्होंने इस चीज़ के बारे में भी बोला है, कहते हैं कि माइंड को अभी भी जो साइंटिस्ट हैं वो उसमें जो साइंटिफिक वर्ल्ड है इसमें काफ़ी डिबेट है। डिबेट ये है कि ये नहीं मान, ये कि क्या माइंड ब्रेन का ही पार्ट है, क्या ब्रेन का ही किस कुछ, कुछ हिस्से में कुछ न्यूरॉन्स इस तरह से काम करते हैं जिससे कि माइंड ओरिजिनेट होता है, या फिर माइंड अलग चीज़ है और ब्रेन अलग चीज़ है, ठीक है। तो वो कहते हैं अभी ये डिबेटेबल है, अभी चल रहा है, ठीक है, विद टाइम साइंस वहां तक पहुंचेगी, कि हमें मालूम पड़ेगा कि एग्जैक्टली क्या है। और ये बोल, ये भी ये भी बोलते हैं, देखो रियलिस्टिकली होकर बोलते हैं कि मेडिटेशन ऐसा नहीं, कुछ लोग कहते हैं कि वो कहते हैं कि दुनिया में सारी प्रॉब्लम्स का जो हल है वो मेडिटेशन से हो जाएगा। अगर दुनिया में सारे लोग मेडिटेशन करने लग जाए तो सारी प्रॉब्लम्स दुनिया की सॉल्व हो जाएगी। तो कहते हैं ऐसा नहीं होता। उन्होंने खुद बोला है, वो कहते हैं कि medicine is not a panacea ठीक है पेनिशिया मतलब ऐसा नहीं कि हर चीज़ का सॉल्यूशन मेडिटेशन ही है। ठीक है, मैं उसने बोला कि रियल वर्ल्ड में चीज़ें काम करने के लिए प्रैक्टिकल अगर प्रॉब्लम्स है तो उनके लिए आपको प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस निकालने पड़ेंगे, आपको एक्शन लेना पड़ेगा। ठीक है, तो वो कहते हैं मेडिटेशन हर चीज़ का सॉल्यूशन नहीं है, लेकिन फिर भी हमें मेडिटेशन करना चाहिए, क्योंकि मेडिटेशन के थ्रू हम हम अपने आप को ज़्यादा अच्छे समझते हैं, हम अपने माइंड को समझते हैं। हम समझते हैं कि कब हमारे इमोशंस ट्रिगर हो रहे हैं, कब हमारे अंदर किस तरह की बेचैनी है बॉडी में हमारे जो इमोशंस हैं, जो सेंसेशंस हैं, जो रेस्टलेसनेस है, जो बेचैनी है, वो जो चीज़ें ऊपर नीचे होती हैं वो कैसे होती हैं, हम उनको थोड़ा सा ठीक से समझ पाते हैं। हम माइंड के स्लेव बन के ही रहते। अभी क्या है, अभी तो माइंड के और इमोशंस के और चीज़ों के क्या एक तरह से स्लेव हैं। तो कहते हैं विद टाइम आप अपने माइंड को अच्छे समझ पाओगे with the help of meditation. वो कहते हैं आने वाले टाइम में ही हो सकता है, और इन्होंने लास्ट में वार्न भी किया लास्ट पेज पे कि आने वाले टाइम में हमारे पास टाइम भी कम है। वो कहते हैं क्योंकि आने वाले टाइम में वो कहते हैं एल्गोरिथम्स, कंप्यूटर की एल्गोरिथम्स आपको ज़्यादा बेटर समझ लेंगी इन कंपैरिजन टू कि आप अपने आप को अच्छे समझ पाओ। और ये उन्होंने बोला भी है कि बहुत लोग दुनिया में अपने आप को अच्छे समझते नहीं है, उन्हें डिल्यूजन होता है कि वो अपने आप को बहुत अच्छे समझते हैं, बट वो समझते नहीं है। तो कहते हैं कि अगर आपको अपने आप को अच्छे समझना है तो आपको मेडिटेशन करना पड़ेगा, अदरवाइज वो कहते हैं आने वाले टाइम में एल्गोरिथम्स आपको ज़्यादा जानेंगी इन कंपेरिजन टू टू कि आप अपने आप को जानो। ठीक है, तो कहते हैं कि मेडिटेशन करो, ये एक अच्छा तरीका है अपने आप को समझने का, अपने माइंड को जानने का। तो गाइज इसी के साथ इनकी यहाँ पे बुक एंड होती है। अब पूरी बुक के ऊपर मेरा क्या ओपिनियन है मैं बता देता हूँ आपको। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जहाँ पे मुझे लगता है कि कुछ पॉइंट्स पे मैं थोड़ा सा इनकी बातों से एग्री नहीं करता, उसके बारे में बताऊंगा मैं यहाँ पे। पहली चीज़ तो ये है कि मेरा ओपिनियन अगर मैं बुक के बारे में बोलूँ तो ये बुक को मैं पॉइंट्स लूंगा, अगर मैं आउट ऑफ टेन मैं इस बुक को दूंगा six point five, out of ten में सिक्स पॉइंट फाइव दूंगा, क्योंकि इनकी जो फर्स्ट बुक थी वो मुझे बहुत अच्छी लगी थी, जो सेपियंस है वो उनका मेरे सबसे बेस्ट वर्क है। ठीक है, अगर उसको पॉइंट्स देने होंगे तो मैं आउट ऑफ टेन में उसको नाइन पॉइंट्स दूंगा, तो उसी कंपैरिजन में बोल रहा हूँ टेन में से सिक्स पॉइंट फाइव मैं उसको दे रहा हूँ। अपने आप में बुक अच्छी है, ठीक है, writer is a genius, there is no doubt about that. तो गाइज टेन में से सिक्स पॉइंट फाइव है, ठीक है, ये मेरा पर्सनल यहाँ पे रिव्यू है। टेन में से सिक्स पॉइंट फाइव दूंगा मैं इस बुक को। उसके पीछे थोड़ा सा रीजन ये भी है कि बुक बीच में मुझे थोड़ी सी बोरिंग लगी है। अब हो सकता है यार आपको इंटरेस्टिंग लगे, हर एक का अपना पर्सनल ओपिनियन होता है, तो थोड़ा सा बुक मुझे बीच में बोरिंग लगी है। फिर मैं एक चीज़ और बोलूँगा, <clears throat> अगर आपको थोड़ा सा इंफॉर्मेशन पॉलिटिक्स के बारे में या थोड़ा सा अगर आपको लिटरेचर के बारे में नॉलेज नहीं है तो हो सकता है बुक आपको समझ में ना आए। स्पेशली अगर आपने कभी कोई बुक पढ़ी नहीं है तो मैं बोलूँगा पहले फ़र्स्ट टाइम फ़र्स्ट टाइमर्स के लिए बुक ठीक नहीं है। आपको मुश्किल हो सकती है समझने के लिए, क्योंकि जैसे कि एग्जांपल के लिए थोड़ा सा राइटर मान के चल रहा है कि थोड़ा आपको हल्का सा बेसिक एक आइडिया है लिटरेचर का पॉलिटिक्स का, ठीक है जियो पॉलिटिकल सिनेरियोज का, इतना आपको हल्का सा हिस्ट्री का, ठीक है तो ये सब थोड़ा सा एक बेसिक आपको आइडिया होना चाहिए। अगर आपको बेसिक हिस्ट्री नहीं पता इलेवन ट्वेल्थ तक की ठीक से तो यहाँ पे दिक्कत आ सकती है बुक को समझने में। जैसे एग्जांपल मैं देता हूँ, इन्होंने टर्म्स यूज़ करे हैं, एक राइटर है जॉर्ज ऑरवेल ठीक है, उनकी बुक है 1984 तो उसके बारे में उन्होंने यहाँ पे डिस्कस किया अब आपको अगर पता ही नहीं कि जॉर्ज ऑरवेल कौन है या 1984 क्या नॉवल थी, ठीक है तो आपको समझ में नहीं आएगा। फिर जैसे इन्होंने एक राइटर के बारे में बात की एल्डस हक्सले एल्डस हक्सले की बुक थी ब्रेव न्यू वर्ल्ड उसके बारे में उन्होंने यहाँ बात की है। तो अगर आपको नहीं पता, ठीक है, ये सब लिटरेरी ऑथर्स हैं, ठीक है डिस्टोपियन नॉवेल्स लिखते थे एल्डस हक्सले जॉर्ज ऑरवेल ठीक है तो अगर आपको इनके बारे में आपने सुना ही नहीं है, अगर आपको थोड़ा पता ही नहीं है, ठीक है तो हो सकता है बुक थोड़ा समझने में प्रॉब्लम हो। लेकिन देखो यार, अगर आप हार्ड वर्किंग हो, ठीक है, आप अच्छे से बुक को समझते हो तो आप समझ सकते हो। आप देख सकते हो जैसे कहीं वर्ड यूज हुआ जॉर्ज ऑरवेल तो आप विकीपीडिया पढ़ सकते हो जॉर्ज ऑरवेल कौन है। एल्डस हक्सले आप पढ़ सकते हो एल्डस हक्सले कौन है। एक हल्का सा एक समरी ले सकते हो कि 1984 क्या है ब्रेव न्यू वर्ल्ड उनकी बुक क्या है। तो अगर आप हार्ड वर्किंग हो तो प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन मोस्टली लोग इतना हार्ड वर्क करते नहीं है बुक पढ़ते टाइम, इतना डेप्थ में जाते नहीं है। तो इसलिए थोड़ा सा अगर आपको लिटरेचर के बारे में एक बेसिक बैकग्राउंड आपको नहीं पता, हिस्ट्री के बारे में आपको ठीक से नहीं पता, जैसे इन्होंने कई जगह बात की हुई है कम्युनिज्म के बारे में, कैपिटलिज्म के बारे में बात करेंगे, ठीक है, बेसिक अगर आपको नहीं पता कि पीछे वर्ल्ड हिस्ट्री क्या रही है, और फिर <clears throat> जैसे अगर आप अरब स्प्रिंग के बारे में उन्होंने बात की है, तो अगर आपको ये सब चीज़ें नहीं पता है, ठीक है, जो पीछे जो इतने भी रेवोल्यूशन हुए हैं, थोड़ा बहुत आपको बेसिक हिस्ट्री के बारे में नहीं पता है, ठीक है, स्पेशली जो 1900 के बाद की जो हिस्ट्री है, ठीक है, जो कोल्ड वॉर वाला पूरा टाइम पीरियड था <clears throat> सोवियत यूनियन और यूएसए के बीच में, world war one, world war two, ये सब चीज़ें के बारे में एक हल्का सा बेसिक आइडिया आपको होना चाहिए, तभी ये बुक आपको ठीक से समझ में आएगी। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन क्या था, कहाँ हुआ था, तो अगर ये सब चीज़ें ही आपको नहीं समझ पता नहीं है अगर ऑलरेडी, तो या तो आप उसको समझ लो बुक पढ़ते पढ़ते जैसे टर्म्स आएंगे, या तो आप उसको समझो साइमल्टेनियसली। लेकिन अगर आप समझना भी नहीं चाहते उन टर्म्स को और आपको पीछे बैकग्राउंड भी नहीं पता है, तो फिर दिक्कत हो सकती है ये बुक को डायरेक्ट समझने में आपको, ठीक है। पहली चीज़ मेरी ये है। सेकंड, जैसे कि मैं बोलूंगा, <clears throat> हरारी ने बोला कि फ्यूचर इस टाइप का होगा, इस टाइप का होगा, इस टाइप का होगा, तो मैं मानता हूं यार कि हंड्रेड परसेंट प्रिडिक्ट कर पाना ना बहुत मुश्किल होता है। वो खुद भी कह रहे हैं कि ऐसा हंड्रेड परसेंट प्रिडिक्ट वो कह रहे हैं मैं भी नहीं कर रहा हूँ, वो कह रहे हैं मैं सिर्फ एक अपनी हाइपोथेसिस बना रहा हूँ कि ऐसा ऐसा हो सकता है based on the present his present understanding of the world, ठीक है। तो फ्यूचर मैं भी मानता हूँ काफी अनप्रिडिक्टेबल है, बट जैसा कि ये बताते हैं इतनी जॉब्स चली जाएंगी, ये हो जाएगा, यूजलेस क्लास बन जाएगी, इस पे मैं बहुत ज़्यादा एग्री नहीं करता इनकी बातों से, ठीक है, क्योंकि इसी तरीके का मुझे लगता है कि पहले ना बात की गई थी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जब आया था तो भी लोग बहुत घबरा रहे थे, इंग्लैंड में हुआ था इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की जॉब चली जाएंगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ठीक है।
प्रॉब्लम्स हुई थी उसकी वजह से, उसकी वजह से अपनी प्रॉब्लम थी, ठीक है, इसीलिए फिर कम्युनिज्म आया था कार्ल मार्क्स का। बट इतना मुझे लगता नहीं है जितना शायद जो अभी हाइप क्रिएट किया जा रहा है वर्ल्ड वाइड कि इतना हो जाएगा, इतनी जॉब चली जाएंगी, सब यूजलेस हो जाएंगे, इरेलीवेंट हो जाएंगे, मुझे लगता नहीं ऐसा हो पाएगा, क्योंकि बहुत सारी जगहों पे ह्यूमंस की ज़रूरत है और हमेशा रहेगी, क्योंकि ह्यूमंस ना इमोशनल है। तो ह्यूमंस की जब बात इमोशंस की आती है ना तो वहाँ पे हो सकता है, अब देखो यार ये मेरा अपना मानना है, हो सकता है मैं गलत हो सकता हूँ ऑब्वियसली, जरूरत जरूरत तो नहीं कि <clears throat> सब कुछ जो भी जो बंदा बोलता है वो ठीक ही हो। मेरी भी अपनी, क्योंकि हम अब बात हम फ्यूचर के बारे में कर सकते कर रहे हैं, तो फ्यूचर अनप्रेडिक्टेबल है। तो मेरा अपना ये मानना है कि ऐसा नहीं होगा कि ह्यूमंस बिल्कुल यूजलेस हो जाएंगे या इरेलीवेंट हो जाएंगे, जैसा कि ऑथर ने बोला है। मुझे लगता है कि कुछ ना कुछ तो एक बेटर तरीका निकलेगा ह्यूमंस के लिए। सारे मेजोरिटी यूजलेस और इरेलीवेंट होने वाले नहीं है, और बहुत सारी जगहों पे ह्यूमंस की वैल्यू हमेशा ही रहेगी। जैसे कि अभी ये बोल रहे हैं कि आने वाले टाइम में मशीन्स ही डॉक्टर्स का काम कर सकती हैं, मशीन्स ही डिसीज को डायग्नोस कर सकती हैं। हो सकता है बिग डेटा की हेल्प से शायद डॉक्टर से बेटर डायग्नोस भी कर ले, लेकिन बहुत जगहों पे ये चीज़ होती है जब एक इंसान का ना, जैसे पेशेंट है, उसको कोई प्रॉब्लम हो रही है, मान लो कैंसर हो रहा है या कोई बड़ी बीमारी हो गई, मशीन कभी भी उसको ये होप नहीं दे सकती कभी भी कि यार, जैसे मान लो डॉक्टर बोल देता है ना किसी बंदे को कि यार तू ठीक हो जाएगा, तू परेशान ना हो, सिर्फ यही बात सुन के ना बंदा कभी कभी ठीक हो जाता है। भले स्टैटिस्टिकली देखो, देखने बैठोगे तो हो सकता है वो ठीक नहीं हो पाता, लेकिन डॉक्टर ने बोल दिया कि तू ठीक हो जाएगा तो बंदा ठीक हो जाता है, क्योंकि इंसान बड़ा इमोशन से चलता है। तो डॉक्टर पे बड़ा ट्रस्ट है उसका, ह्यूमन डॉक्टर पे, तो इमोशंस बड़े पावरफुल हैं। तो यहां पे मुझे लगता नहीं मशीनें ये काम कर पाएंगी कि वो डॉक्टर आंखों में आंखें डा, डाल के देख लेता है कि यार ये बंदा डरा हुआ है, घबराया हुआ है, तो डॉक्टर अगर उसको एक होप देता है ना कि यार तू ठीक हो जाएगा, इतना घबरा मत, परेशान मत हो, कोई बात नहीं, मशीनें क्या कह रही हैं, कोई बात नहीं, छोड़ क्या हो रहा है, लेकिन तू ठीक हो जाएगा, और बंदा ठीक हो जाता है। प्लेसिबो इफेक्ट बड़ी कमाल की चीज़ है, बिलीफ सिस्टम, इमोशन बड़े कमाल की चीज़ है। तो यहाँ पे ये काम एआई और रोबोट्स और मशीन्स नहीं कर पाएंगी, मेरी पर्सनल उसमें नहीं कर पाएंगी, ठीक है, मेरी जजमेंट में नहीं कर पाएंगी। और मुझे लगता नहीं कि सारे यूजलेस हो जाएंगे, कुछ ना कुछ तरीका निकल आएगा, <clears throat> क्योंकि ऐसा ही पहले एक बहुत तक एक फियर जनरेट हुआ था इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के टाइम पे भी, ठीक है, लेकिन वो उतना एग्जैक्टली कारगर सिद्ध नहीं हुआ। फिर मैं बोलूंगा आर्ट के बारे में। यार देखो, ओरिजिनल आर्ट है ना, उसको कभी भी मशीन्स रिप्लेस नहीं कर पाएंगी। आपको लगता है कि आप पिकासो या लियोनार्डो डा विंची या माइकल एंजेलो ये वर्क कभी मशीन्स रिप्लेस कर पाएंगी? मैं मानता हूँ बहुत सारी मशीन्स अभी आ रहा है, एआई ने पोएम भी लिखी है, एआई एआई ने राइटिंग्स भी लिखी है, बट उसके बावजूद भी क्रिएटिविटी भी कोई चीज़ होती है।
तो जो आर्ट वाला काम है, ठीक है, जब क्रिएटिविटी की बात आएगी, या कुछ नया बनाने की बात आएगी, वहाँ मुझे लगता है मशीन्स उतना काम नहीं कर पाएँगी, स्पेशली आर्ट की फ़ील्ड में। कोई अच्छा सॉन्ग बनाना है या अच्छा कोई मूवी की आपको स्क्रिप्ट लिखनी है या कुछ आपको अच्छी पेंटिंग करनी है, ठीक है, तो मुझे लगता है ये जो original form of art work है, ये जो क्रिएटिविटी वाला डोमेन है, ये हमेशा ह्यूमंस के पास रहेगा, ये नहीं जाएगा, ठीक है। तो ये वाली फील्ड्स इनफैक्ट मुझे लगता है जो क्रिएटिव, जहाँ पे क्रिएटिव ज़्यादा होना पड़ता है इंसान को, ये चीज़ें ज़्यादा आने वाले टाइम में डिमांड में आएँगी, क्योंकि जो मोनोटनस काम है, जो मैनुअल काम है, ये तो ऑब्वियसली मशीन्स रिप्लेस कर देंगी, ठीक है, ये काम तो मशीन्स रिप्लेस करेंगी ही करेंगी, जो बिल्कुल ही ऑटोमेटेड है, मतलब जो मैनुअल काम है जिसमें एक वेल डिफाइंड पाथ फॉलो होता है, एक वेल डिफाइंड एक set of set of steps है कि हाँ ये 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 करना है, उसमें कुछ ज़्यादा आपको ब्रेन लगाने की जरूरत नहीं है, एक वेल डिफाइंड है सब कुछ, ठीक है। तो एक <clears throat> जो मैनुअल जो काम है सारे के सारे, वो हो सकता है मशीन्स उनको रिप्लेस कर दें, और बिल्कुल डेफिनेटली वो कर भी कर भी देंगी, उसमें मैं डिसएग्री नहीं करता, बट मुझे लगता है जहाँ पे ओरिजिनलिटी की बात है, जहाँ क्रिएटिविटी की बात है, जहाँ आर्ट की बात आएगी, वहाँ मशीन्स मेरे हिसाब से कभी भी ह्यूमंस को ओवर पावर नहीं कर पाएँगी। तो ये मेरा अपना पर्सनल रिव्यू है, ठीक है। हो सकता है यार मैं गलत भी हूँ, मैं तो सिर्फ अपना एक, एक भाई यहाँ पे अपना हाइपोथेसिस दे रहा हूँ, but overall I respect Harari, he is definitely a great guy, a genius guy, I respect him a lot. मुझे काफ़ी अच्छी लगती है इनकी राइटिंग्स, इनकी राइटिंग बहुत सिंपल होती है और ये काफ़ी बहुत तक ये साइकोलॉजी और फिलोसफी दोनों को कवर करते हैं, पॉलिटिक्स को भी कवर करते हैं, फ्यूचर की प्रॉब्लम्स के बारे में बात करते हैं, पास्ट के बारे में बात करते हैं, तो बहुत ज़बरदस्त तरीके से ना ये चीज़ों को कनेक्ट करते हैं और समझाते हैं ये चीज़ों को ना बहुत सिंपल इजी वे में और एग्जाम्पल देके बहुत अच्छे से समझाते हैं। तो ये बंदे के अंदर काबिलियत है और इसीलिए मैंने इनकी तीनों बुक्स पढ़ी हैं। तो <clears throat> अगर आप पढ़ना चाहते हैं डेफिनेटली तो जो रीजंस है मैंने आपको दे दिए हैं, अगर आपको वो रीजंस अच्छे लगते हैं जो मैंने पूरा एनालिसिस दिया है तो उसके लिए आप बुक पढ़ सकते हैं यार। अगर कुछ नहीं तो <clears throat> आप कुछ ना कुछ ज़रूर सीखेंगे, इतना मैं गारंटी दे रहा हूँ। हरारी के वर्क से हर इंसान कुछ ना कुछ ज़रूर सीख सकता है। तो in general out of ten six point five points, but the book is good, आप पढ़ सकते हैं, it's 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 a good read, ठीक है। तो गाइस ये था वीडियो, वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और वीडियो अगर अच्छा लगा सबके साथ शेयर जरूर करिएगा। Have a nice day, bye bye, take care.